हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं VINAYAK TINGLOO आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel smart learning Vinayak Tinglu में। मेरी जो आज की वीडियो रहेगी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे रहेगी। मेरे एक फ्रेंड की रिक्वेस्ट पे मैं ये वीडियो आज बना रहा हूँ, जिनको एक दिक्कत आ रही थी superscript के रेलिवेंट। तो बेटर तरीके से समझाने के लिए मैं सिंपली एक ms word के डॉक्यूमेंट पे चलता हूँ, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। तो उनको प्रॉब्लम क्या आ रही थी, उनका इशू क्या था, जब भी वो टाइप करते थे, जस्ट लाइक मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे मैं लिखता हूँ फर्स्ट, जैसे यहाँ पे लिख रहा हूँ, जब मैं स्पेस देता हूँ तो ऑब्वियस सी बात है वो ऊपर की तरफ चला जा रहा है। जैसे कि मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। तो ms word की लैंग्वेज में superscript कहा जाता है, जबकि अगर बॉटम की तरफ देना हो, जैसे H two O, H two O, तो ये जो है, जो टू है यहाँ पे, ये बॉटम की तरफ आना चाहिए, जिसको मैथमेटिक्स में या मैथ की लैंग्वेज में बेस कहा जाता है, यहाँ पे कहा जाता है subscript, कुछ इस तरीके से, राइट। तो पर आपका subscript ऑटोमेटिकली वर्क नहीं करता आपके ms word में, पर आपका superscript बाय डिफ़ॉल्ट वर्क करता है। जैसे कि मान के चलते हैं कि मैं यहाँ लिखता हूँ सेकंड, ऑटोमेटिकली एन डी ऊपर जा रहा है। मैं लिखता हूँ ट्वेंटी फर्स्ट, ऑटोमेटिकली ऊपर जाएगा। मैं कुछ नहीं कर रहा, बस जस्ट स्पेस दे रहा हूँ और ये वर्क कर रहा है। पर जब वो कुछ भी वर्कआउट कर रहे हैं अपने ms word में, तो उनको दिक्कत आ रही है। वो जब भी कुछ लिख रहे हैं तो वो एज यूजुअली कुछ इस तरीके से लिखा जा रहा है, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। और अगर मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करूँगा फिर भी ये ऊपर की तरफ ही जाएगा, यानी कि superscript में कन्वर्ट हो जाएगा, पर उनका नहीं हो रहा है। तो ये अगर आप लोगों के साथ भी ये प्रॉब्लम आ रही है और आप लोगों का भी वर्क नहीं कर रहा है, तो ये आपका कोई सॉफ्टवेयर का एरर नहीं है, ये जस्ट एक सेटिंग होती है जो आपको करनी पड़ेगी, जो मैं अब आपको बताने वाला हूँ, जिससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले मैं ये प्रॉब्लम खुद के लिए भी ले आता हूँ, सो that कि आप इस चीज़ को देख सके कि यही सेम प्रॉब्लम आपकी भी है कि नहीं। मैं इसके लिए सिंपली आपको दिखाना चाहूँगा। मैं फाइल पे जाऊँगा, सिंपली यहाँ से जाऊँगा मोर पे, यहाँ से जाऊँगा ऑप्शंस पे। अगर आप एम एस ऑफिस 2007 चला रहे हैं तो फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको वर्ड ऑप्शंस मिलेगा, आपको ये सेटिंग्स नहीं मिलेंगी। I mean to say that कि मैं कैंसिल कर देता हूँ पहले। आप जब फाइल पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे मोर पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको यहाँ पे ही मिलेगा वर्ड ऑप्शंस। ओके, पर ये मेरा ऑफिस 2021 है तो यहाँ पे मोर का ऑप्शन मिल रहा है, मे बी 16 में भी यही ऑप्शन मिलता होगा मोर का, 7 में वर्ड ऑप्शंस मिलेगा। ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे, यहाँ से डायरेक्टली हम प्रूफिंग पे जाएंगे। प्रूफिंग पे जाने के बाद यहाँ पे जो हमें ऑटो करेक्ट ऑप्शंस जो मिल रहे हैं, हम इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ और ऑप्शंस खुल जाएंगे। इसमें से आपने जाना है auto format as you type. अब जब इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है जिसे कहा जाता है ऑर्डिनल्स, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। ये मेरा एनेबल है, इस पर टिक मार्क है, that means ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। पर जिनका superscript काम नहीं करता उनका ये डिसेबल होता है कुछ इस तरीके से। ओके कर देता हूँ, इधर भी ओके कर देता हूँ। अब आप देखेंगे कि जैसी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं वही प्रॉब्लम अब मैं भी फेस करूँगा। जस्ट लाइक फर्स्ट स्पेस, देखिए नहीं हुआ, सेकंड स्पेस नहीं हुआ, ट्वेंटी फर्स्ट। अब मैं एंटर देने की कोशिश करता हूँ तो तब भी नहीं होगा। और आपको अगर इसको ठीक करना है तो आपको वहाँ पे जाके उसे एनेबल करना पड़ेगा, जिसके लिए फिर हम वहीं जाएंगे जहाँ से मैंने इसको डिसेबल किया था। इसके लिए प्रूफिंग में जाना पड़ेगा मुझे, प्रूफिंग से auto correct options, auto correct option से ऑर्डिनल्स जो है, ये जो डिसेबल है इसे हम एनेबल कर देंगे। That's it, okay and okay. तो आप देख पाएंगे कि अब मेरा ये वर्क प्रॉपरली करेगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। एक चीज़ आपके साथ मैं और शेयर करना चाहूँगा, आपके सेवन में आपको स्पेलिंग एंड ग्रामर बहुत ईजिली मिल जाता है आपके रिव्यू या व्यू टैब में, पर आपके जो लेटेस्ट वर्जन है एम एस ऑफिस के उसमें आपको दिक्कत आती होगी, क्योंकि आपका स्पेलिंग एंड ग्रामर आपको एक्टिवेट करने में ऑप्शंस मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाते हैं कि यार ये कहाँ से हम एनेबल करेंगे। तो मैं वो भी इसके साथ शेयर करना चाहूँगा आपके साथ। इसके लिए सिंपली आप क्या काम करेंगे, फाइल पे ही जाएंगे, सॉरी फाइल पे ही जाएंगे, फाइल से मोर पे जाएंगे, मोर से ऑप्शंस पे जाएंगे, ऑप्शन से आप यहाँ प्रूफिंग पे जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ignore words in upper case, आपने इसको इग्नोर नहीं करना है, ignore words that contain numbers, ये सब डिसेबल करना है आपने। Check spelling as you type, ये एनेबल है, ये भी एनेबल है, ये सब ठीक है हमारा। नीचे देखिए hide spelling errors in the this document only, इसको भी डिसेबल कीजिएगा, इसको भी डिसेबल कीजिएगा और उसको ओके कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपके डॉक्यूमेंट में अगर आप कुछ टाइप करते हैं और उसका कोई मीनिंग नहीं होता है तो ये उसको रेड लाइन से अंडरलाइन कर देगा, सो that आप समझ पाएंगे कि मैंने कुछ गलत लिखा है। तो I hope आपको आज की मेरी बनाई हुई वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thanks for watching the video.